दोस्तों देखिए अभी गर्मियों का टाइम है ही और ये देखिए गेंदे में कितनी अच्छी फ्लावरिंग होने लगी है। ये देखिए इसमें कुछ कलियां भी बनने लग गई हैं। ये मेरे कुछ पुराने plant हैं जो बीज से ग्रो हो रखे थे और इनको मैंने ऐसे ही रहने दिया। मैंने इसकी बाद में कटिंग लगाकर दोबारा इसको नए plant बनाने के लिए सोचा था और मैंने देखिए कुछ कटिंग लगाई भी हैं। इन्हीं पौधों से मैंने कटिंग लेकर ये कटिंग लगाई और ये देखिए कितनी अच्छी इसमें ग्रोथ हो गई है। अब इनको मैं ट्रांसप्लांट करूँगा दूसरे पॉट में और आने वाले समय में, क्योंकि दीपावली में जो है गेंदे की डिमांड बहुत रहती है और गेंदा जो है उस समय बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप अपने घर पे ही गेंदे के plant तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने कुछ गिलास में भी, ये डिस्पोजल होता है, इसमें भी कटिंग लगाई थी, ये भी ग्रोथ कर ली है। देखिए कितनी इसमें जड़ें आ गई हैं। तो अगर आप मेरे चैनल में नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों ये देखिए जो मैंने गेंदे की जो कटिंग लगाई थी इनको आठ दस दिन ही हो रहे हैं अभी। देखिए इसमें कितनी जड़ें आ गई हैं, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। क्योंकि गेंदे का जो plant होता है इसमें जड़ें ऊपर तक आ जाती हैं। ये देखिए ये जड़ें ही हैं सब। ये देखिए कितनी जड़ें आ गई हैं। दस दिन ही हो रहे हैं इनको करीब लगभग और देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है। तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे कि आप गेंदे के plant घर पे ही ग्रो कर सकते हैं। अगर आपको गेंदे के जो फूल हैं, ये plant हैं जो कहीं से नहीं मिल रहे हैं, तो कई जगह ऐसे होते हैं जैसे हॉस्पिटल है या पेट्रोल पंप है, उनके आइट साइड कहीं पर को गेंदे के जो हैं बीज गिरते हैं तो वहाँ लगाए भी रहते हैं गेंदे के plant, आप वहाँ से कटिंग लाकर लगा सकते हैं। इसकी कटिंग लाने का जो है तरीका है मैं वो आपको बताता हूँ। आप कोई गेंदे का जैसे ये plant है, देखिए ये है, देखिए ठीक है, ये इस तरीके से आप जैसे देखिए इसमें जड़ें बननी स्टार्ट हो जाती हैं। देखिए सब जड़ें आती हैं इसमें, क्योंकि गेंदे का plant में ये ऊपर तक जड़ें आती हैं। देखिए कितनी जड़ें आ गई हैं। ये ये सब अगर अगर आप कटिंग से लगाएंगे तो आपकी ग्रो हो जाएगी। तो आप इस तरीके से गेंदे की जो है कटिंग ले लेंगे। देखिए इस तरीके से इस कटिंग, ये कटिंग ली, ये है, ये आप ऊपर नीचे की जो पत्तियां हैं इनको हटा देंगे, खाली जो ऊपर का जो हिस्सा है उसी को आप रखेंगे, बाकी नीचे की इतनी हिस्से की कटिंग आप लगा सकते हैं। और इसको लगाना किसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से लगाना है और किस पॉटिंग मिक्सचर में लगाना है इसको। ये देखिए आप कहीं से रेता मिलता है, रेते में जो है कटिंग अच्छी ग्रो होती है और इसमें जो है फंगस भी नहीं लगता है। आप कहीं से रेता मिलता है, जो नदी की जो बालू होती है वो मिलता है कहीं से आपको, तो उसमें लगाएंगे तो सही रहेगा। अगर आपको ये नहीं मिलता तो आप मिट्टी में भी लगा सकते हैं।
लेकिन मिट्टी में आपको थोड़ा सा हल्दी पाउडर मिलाना पड़ेगा क्योंकि उसमें फंगस लगने का डर रहता है। इसलिए आप रेता लेंगे। देखिए जैसे डिस्पोजल है आपके अगर पास, अगर डिस्पोजल है उसमें लगा दीजिए आप, या आप गमले में डायरेक्ट लगाना चाहते हैं तो उसमें भी लगा सकते हैं। ये डिस्पोजल लिया, इसमें इसमें आप थोड़ा सा पानी भर देंगे। इस तरीके से आप इसमें देखिए ये पानी डालेंगे आप। पानी क्योंकि जो रेता होता है इसमें पानी रुकता नहीं है और ये नीचे निकल जाता है और इसमें जो है मॉइस्चर बने रहता है हर समय, जिससे कि आपकी जो पौधे की जो कटिंग है वो ख़राब नहीं होगी, क्योंकि कटिंग को जो है मॉइस्चर ज़रूरी होता है। ये देखिए इसमें पानी नीचे से निकलने लग गया है और रेते में रेता जो है पूरा पानी से भीग गया है। तो इस प्रकार से आप इसको लेंगे और उसमें एक होल कर देंगे। ये होल होल करके इसमें आप कटिंग लगाएंगे। अब जो है जो आपने कटिंग ले रखी इसको आप हल्दी पाउडर का पेस्ट बनाकर नीचे जो कटिंग ले रखी वहाँ पर को हल्दी पाउडर का पेस्ट लगा देंगे। मैंने इसको एलोवेरा में भी लगा कर देखा, लेकिन एलोवेरा का उतना हंड्रेड परसेंट रिजल्ट नहीं है और हल्दी पाउडर का जो है हंड्रेड परसेंट रिजल्ट है जो मैं करके देख चुका हूँ। तो इसलिए आपको हल्दी पाउडर का ही बना रहा हूँ। हल्दी पाउडर आपके घर पे आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। ये देखिए इसमें जो जड़ें आ रही थी ये और अच्छी हो जाएंगी और आपकी कटिंग सक्सेस हो जाएगी। इस तरीके से आप इसमें होल जो कर रखा उसमें आप इस कटिंग को ऐसे लगा देंगे और कटिंग जो है हिलनी नहीं चाहिए आपकी कटिंग। आठ दस दिन तो कम से कम इसको ऐसे ही रहने देना और इसमें पानी डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको पाँच छः दिन। अगर आपको थोड़ा सा रेता सूखा हुआ नज़र आता है तो आप इसमें दोबारा पानी डाल सकते हैं। और इस कटिंग को आप कहीं छाया वाले जगह पर रख दीजिए, आपकी कटिंग जो है हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो जाएगी। ये देखिए जैसे ये हो रही की, ये अभी छः सात दिन हो रहे हैं, थोड़ा सा गिलास इसमें थोड़ा सा कट गया है, इसको इग्नोर करिए आप। और देखिए जो कटिंग है ये अच्छी होगी है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए इसमें जड़ें आने लग गई हैं, देखिए नई नई जड़ें आ रही हैं। तो मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया है क्योंकि ये पौधा तो ग्रोथ कर ही लेगा आप, क्योंकि इसमें जड़ें आने लग गई हैं नहीं। इस प्रकार से आप कहीं से अगर आपको गेंदे की पौधा मिलता है तो आप उसकी कटिंग ले आइए और अपने नए नए plant तैयार कर दीजिए। तो आने वाले दीपावली के समय तक आपको अच्छी फ्लावरिंग मिल जाएगी गेंदे के plant में। आप कई प्रकार के जो गेंदे के plant होते हैं वो तैयार कर सकते हैं इसमें, क्योंकि ये जो देसी वैरायटी का है ये ये एक अच्छा होता है, इसमें अच्छी फ्लावरिंग होती है, इसलिए इसकी कटिंग मिल जाए तो ये ज़रूर लगाएं अपने घर में। और बाकी बीज से भी ग्रो कर सकते हैं आप, बीज से ग्रो करके जो है आपको हाइब्रिड क्वालिटी का गेंदा भी मिल जाएगा जिसमें बड़े फूल आते हैं। और ये भी थोड़ा सा बड़े फूल वाला पौधा है, अभी थोड़ा गर्मियों का समय है इसलिए इसमें हल्की जो छोटे फूल आ रहे हैं और आने वाले समय में इसमें थोड़े से बड़े फूल आने लग जाएंगे। तो इस तरीके से मैंने गेंदे की कटिंग लगाना आपको बताया, तो आप ये घर पे ज़रूर लगाएं। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी ज़रूर बताएं। धन्यवाद।